हेलो फ्रेंड्स, वीडियो Excel की Microsoft Power BI desktop series में आपका एक बार फिर से स्वागत है। ठीक शाम को छह बजे सैटरडे के दिन मैं एक नया वीडियो लेकर आपके सामने हाजिर हूं। फटाफट देखते हैं हम इस वीडियो में क्या सीखेंगे। इस वीडियो में हम सीखेंगे कि हम अपने हेडर्स को Dynamic कैसे बनाएं। थोड़ा कंफ्यूजिंग हो गया। बेसिकली जो मेरे हेडर्स होते हैं पावर क्वेरी में, जब भी मैं कोई डेटा इंपोर्ट करता हूं, मैं उसको Dynamic कैसे बनाऊं। Dynamic से मेरा मतलब है कि अगर उस हेडर के नाम में कोई चेंज हुआ है और मैं अगर क्वेरी रन करूं तो भी वो क्वेरी सही से रन हो जाए। इसे समझने के लिए एक बार हम चलते हैं डेटा देखते हैं, फिर हम ड्यूरिंग द प्रोसेस देखेंगे कि एग्जैक्टली प्रॉब्लम क्या आती है और फिर हम उसका सॉल्यूशन क्या कर सकते हैं उसके बारे में देखेंगे। तो चलिए पहले चलते हैं डेटा में, डेटा देखते हैं डेटा में क्या है, और उसके बाद चलते हैं Power BI में और उस हेडर की वजह से हमें क्या प्रॉब्लम आ रही है। तो ये आ गए हम डेटा में। मैंने सिर्फ दो ही कॉलम्स लिए हैं। कॉलम्स बहुत सारे हो सकते हैं, हंड्रेड हो सकते हैं, टू हंड्रेड हो सकते हैं, बट फॉर दिस एग्जाम्पल जो मैं चीज दिखाना चाहता हूं उसके लिए मैंने दो कॉलम लिए हैं। पर से एक एम आई एस है जो डेली आपके पास आती है and user has an habit of putting sales date here. Now when आज फिफ्टींथ को भेजा तो फिफ्टींथ, अगर सिक्सटींथ को भेजेगा तो इट विल बी सिक्सटींथ। अभी इस डेटा को मैं Power BI में इंपोर्ट करता हूं और देखता हूं कि प्रॉब्लम कहां आती है इस हेडर की वजह से। तो चलिए Power BI में चलते हैं। तो ये आ गए हम Power BI में। फटाफट हम डेटा को इंपोर्ट कर लेते हैं। इंपोर्ट करने के लिए हम क्या करेंगे, Excel पे क्लिक करेंगे। Excel पे क्लिक करके सैंपल फाइल पे क्लिक करेंगे और ये मेरी फाइल यहाँ पर आ गई। मैं यहाँ पे ट्रांसफॉर्म डेटा पे क्लिक करूंगा और ये मेरा डेटा यहाँ पर आके लोड हो गया। यहाँ तक तो अभी हमने पहले भी देखा, बहुत बार देखा, कोई इश्यू नहीं है। एक बार हम स्टेप्स देख लेते हैं, स्टेप्स क्या-क्या हुए। सोर्स, सबसे पहले हमने सोर्स सेलेक्ट किया, फिर उसने नेविगेट किया, उसके बाद हेडर्स को प्रमोट किया गया और Change Type किया। ठीक है, इतना ही हुआ। अभी हम चलते हैं Excel में और चेंज करते हैं डेट को, जो ऊपर डेट है। ये आ गए हम Excel में। पर से ये सत्रह तारीख को डेटा भेजा यूजर ने मुझे और ये सेव करके भेजा। अब मैं जब Excel में जाऊंगा, सॉरी जब मैं Power BI में जाऊंगा और अगर इस क्वेरी को रिफ्रेश करूंगा तो मुझे एक एरर दिखाएगा। ये बोलेगा the column sales sixteen seven twenty twenty of the table wasn't found, ये मिला ही नहीं उसको। अभी ऐसा क्यों हो रहा है? अगर मैंने जब इसको प्रमोट किया तो ये यहाँ पर सेल सेवनटीन करके रिफ्रेश हो गया, लेकिन जब मैंने Change Type हुआ, Change Type करने में क्या हुआ कि जब इसने इसको चेंज किया तो अगर आप इसको देखेंगे फॉर्मूला बार को, तो यहां पर इसने एक अपने आप एक स्टेप रिकॉर्ड किया और ये जो वैल्यू है इसको थोड़ा हाईलाइट करके दिखाता हूं। ये जो वैल्यू है ये इसने इसको हार्ड कोड कर दिया। अभी मेरे को क्या करना है, इसको Dynamic बनाना है। इसे Dynamic कैसे बनाएंगे, तो उसके लिए हम थोड़ा सा advance level of Power Query का यूज करेंगे, जो अभी तक हमने किसी वीडियो में नहीं किया है, but I am telling you it's very easy. आप इसको देखें, एक बार देखें, आपको डेफिनेटली समझ आएगा। नहीं आया है एक बार दोबारा देख ले, ये आपको डेफिनेटली समझ आ जाएगा। हाँ, लेकिन अगर आप बिल्कुल नए हैं Power BI को लेकर तो ये हो सकता है आपके लिए डिफिकल्ट हो, तो उसके लिए मैं आपको सजेस्ट करूंगा आप एक बार जाकर पुराने 14-15 वीडियोस हैं वो देख लीजिए, आपको एक हैंग मिल जाएगा Power BI का। उसके बाद आप इस वीडियो को देखेंगे तो आपको ज्यादा अच्छे से अप्रिशिएट कर पाएंगे कि ये प्रॉब्लम क्या है और इसको सॉल्व कैसे करना है। तो चलिए देखते हैं इसको अभी सॉल्व कैसे करेंगे। तो उसके सॉल्व करने के लिए मैं आपको लेके जाता हूं एक ऑप्शन में जिसका नाम है एडवांस एडिटर, और उसके बारे में हम समझेंगे थोड़ा सा। शायद हमने पहले पिछले वीडियो में उसको कवर भी किया है, बट एक बार यहाँ पर मैं उसको रिपीट करता हूँ। एडवांस एडिटर में जो भी स्टेप्स हैं वो सारे के सारे स्टेप्स आकर यहाँ पर लोड हो गए हैं। जो जो मैंने किया अपने आप यहाँ पर आ गए। तो सबसे पहले सोर्स, फिर शीट, और इसने प्रमोटेड प्रमोट हेडर किया और उसके बाद Change Type किया। मैं क्या करूंगा, इसमें थोड़ा सा मैनुअली मॉडिफिकेशन करूंगा। मैं यहां पर स्पेस दूंगा, एक नाम दूंगा माई टेबल हेडर, आप कुछ भी नाम दे सकते हैं। मैं माई टेबल हेडर दे रहा हूं, is equal to, यहां पर मैं एक छोटा सा सिंटेक्स यूज करूंगा, टेबल डॉट कॉलम नेम्स, ये आ गया dot column names, bracket. Advance editor हमेशा पिछली जो क्वेरी होती है उससे लेता है, तो मैं यहां से Promoted Headers पे चाहता हूं तो मैं यहां पर इसको पेस्ट कर दूंगा और एक बार डन पे क्लिक करूंगा। देखते हैं क्या होता है इससे। यहां पर एक एरर दिखा रहा है, ये एरर इसलिए दिखा रहा है क्योंकि मैंने ये ऐड करने के बाद कॉमा नहीं लगाया। अगर आप देखेंगे तो हर जो है वो कॉमा से एंड हो रहा है, ये कॉमा बहुत इंपॉर्टेंट है। मैं डन क्लिक करूंगा, जैसे ही मैं डन पे क्लिक करूंगा एक यहाँ पर माई टेबल हेडर करके एक नया स्टेप ऐड हो गया जिसने मुझे जितने भी कॉलम्स हैं उसकी एक लिस्ट दे दी। अभी जो ये दोनों मुझे यहाँ दिख रहे हैं, मुझे तो सिर्फ एक ये पहले वाले में इंटरेस्ट है, इस दूसरे में नहीं है। पावर क्वेरी में क्या रहता है, पावर क्वेरी में जो पहला स्टेप, पहला जो लिस्ट में नंबर होता है that is denominated by zero and the second is first. तो अभी मुझे यहाँ पर सिर्फ ये पहला चाहिए, तो मैं क्या करूंगा, मैं ये वाले साइन का यूज करूंगा, ब्रैकेट का, करली ब्रैकेट्स का, और यहाँ पर जीरो लिखूंगा। वो लिखने से क्या होगा, लिस्ट मेरी हो जाएगी सिर्फ एक, ये मुझे सिर्फ इसी में इंटरेस्ट था, इतना मैंने कर लिया। चलिए अभी देखते हैं हम क्या करेंगे। अभी हम जाएंगे, इसको अब दो तरीके से हम कर सकते हैं। पहला तरीका मैं आपको दिखाऊंगा, फिर हम डेटा को रिफ्रेश करेंगे और उसके बाद मैं आपको दूसरा तरीका दिखाऊंगा। मैं एडवांस एडिटर पे गया, एडवांस एडिटर पे आने के बाद ये जो मेरा स्टेप्स है, ये मुझे ये जो है ये हार्ड कोडेड है, इसको चेंज करना है माई टेबल हेडर से। मैं इसको कॉपी करूंगा, ब्रैकेट्स के साथ मैं इसको हटाऊंगा और इसको रिप्लेस कर दूंगा माई टेबल हेडर से। मैं डन पे क्लिक करूंगा, जैसे ही मैं डन पे क्लिक करूंगा और मैं Change Type पे आऊंगा, आप देखिए ये ऑटोमेटिकली यहां पर आ गया। अभी मैं क्या करता हूं, एक और स्टेप दिखाता हूं। जब मैं रीनेम करता हूं तब भी वो हार्ड कोड वैल्यू ही लेता है। ये जो मेरे हैं वो सेल्स पर्सन है, तो मैं इसका यहाँ यहाँ पे सेल्स पर्सन लिखना चाहता हूँ, लेकिन जब मैं सेल्स पर्सन करता हूँ तो if you see that again it is hard coded. मैं इसको यहाँ से भी सिलेक्ट कर सकता हूँ, मैं यहाँ से सिलेक्ट करूंगा, कंट्रोल we करूंगा और ये यहाँ पर आकर हो गया। अभी देखते हैं क्या ये Dynamic है, क्या जब मैं डेट चेंज करूंगा तो क्या ये अपडेट होगा। उसके लिए मैं जाऊंगा Excel पे, ये मैं Excel पे आ गया, यहाँ पे मैंने कर दिया एटीन्थ, इसको मैं चेंज कर देता हूँ जस्ट दिखाने के लिए कि डेटा चेंज हो रहा है। इसको मैं सेव करूंगा क्योंकि जब तक सेव नहीं होगा तब तक Power BI में वो लोड नहीं होगा। ये अब आ गए हम फिर से Power BI में और मैं जैसे ही रिफ्रेश पे क्लिक करूंगा, बोला ये आके यहाँ पे अपडेट हो गया। अगर मैं अपना माई टेबल हेडर में जाके देखूंगा तो ये सेल्स 18720 हो गया। तो ये तो हो गया एक तरीका। दूसरा तरीका सिंपल है, अगर आपने Excel में फॉर्मूला लिखे हैं और फॉर्मूला को डेवलप किया है, मतलब पर से मैंने पहले if condition लगाई फिर इफ के साथ वी लुकअप लगाया, तो ऐसा आपने बहुत बार किया होगा। मैं एडवांस एडिटर में जाऊंगा, rather than copying this my table header here, I will copy directly this, control C and replace this with this, control V. Similarly यहां पर भी मैं माई टेबल हेडर हटा दूंगा और इसकी जगह डाल दूंगा इसको। अब मैं जैसे ही डन पे क्लिक करूंगा, सेम चीज हुई, बस यहां पर आके ये अपडेट हो गया। अब मुझे इस स्टेप की जरूरत ही नहीं है, मैं इसको उठा के डिलीट कर सकता हूं। ये मैंने डिलीट कर दिया और ये मेरा यहां पर आ गई, ये ऑटोमेटिकली यहां पर अपडेट हो गया। ये छोटा सा क्विक हैक था।
मैं आपको दावे के साथ कह सकता हूं, अगर आप डेटा पे काम करते हैं पावर क्वेरी में, ये प्रॉब्लम आपको आई ही आई होगी, और अगर अभी तक नहीं आई है तो डेफिनेटली आएगी, क्योंकि अभी तो यहाँ दो ही कॉलम थे। आप बोलोगे सर मैं तो मैनुअली कर दूंगा, मैं प्रमोटेड हेडर करूंगा ही नहीं। हाँ बिल्कुल कर सकते हो, बट अगर आपके 100 कॉलम्स हैं तो आप ये नहीं कर सकते, उसके लिए आपको छोटी सी ट्रिक का यूज पड़ेगा। मैं जो ये वाला सिंटेक्स है ये डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी डाल दूंगा, बट मैं चाहूंगा कि एक बार आप उसको अपने हाथ से खुद लिखें तो आपको थोड़ा अच्छे से समझ आएगा। तो कैसा लगा आपको वीडियो? अगर आपको ये क्विक हैक पसंद आया और आप चाहते हैं मैं इस तरह के और हैक्स कवर करूं, आप मुझे जाकर इस वीडियो को लाइक करें। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप फटाफट जाके चैनल को सब्सक्राइब करें, ये मेरे को और मोटिवेट करेगा और अच्छे-अच्छे वीडियोस आपके लिए बनाने के लिए। अभी के लिए thank you very much, bye bye.